कर दो करता है कुट कर दूं यू पेसी का सारा खेल ही रहे का बांस न बजेगी बांसुरी क्या हो गया है तुम्हें क्यों परिशान हो इतना अच्छा कासा अंकल का बिजनेस है कानपूर में वापस चला जाया भाया बिजनेस ही करना होता तो यहां दिल्ली आके धोलने ही फाक रहे होते हम अफिस से कोचिंग कोचिंग से ओफिस मानो मिया की दोड मस्जिद और उपर से हमको यह भी नहीं पता ना कि आखरी में सेलेक्शन मेरा होगा भी यह नहीं उसे कोन हो की बैल की तरह एक ही जगह गोल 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 गोमे जा रहे हैं कि एक έवहिस बेता की तार क का नुँा है अआई् है हम जह इसाँ ना financi-जोस पका रहा है जखो तुम ना आप ओफिस जाये मैं जगाती हूँ ना कुकु कु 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 तुम्हारे वजय से रोज गुजे तुम्हारे पापा का गुस्सा देखना पड़ता है क्या ममे क्यू नहीं जाते हो ओफिस आखेर तुम्हारे पापा का बिसनस तुम्हे ही तो समाला है ममे अपना काम कीजे ना क्या रो उस उबे ओफिस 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 नहीं पसंद है मुझे पापा का बिसनस I want to become an I.S. बेटा बिसनस को ऐसे नहीं कोस्ते यह सब जो तुम देख रहे हो ना यह उसी की बदालत है ममा तो पापा करे ना बिसनस मैने तो पापा से नहीं कह ना क्यों मेरे साथ चलके यूपीर्सी के तैयारी करें घर में बिसनस है तो उसकी कदर नहीं है जब जीरो से बनाना पड़ता है ना, तभी समझ में आता है. बेटा आर्थी, तुम्हें दोचाद में लगके वाले देखने आ रहे हैं, तुम्हें शादी ना करने माईसेट चेंज कर लो अपना. पापा, आपको पता है, जब तक हम सीय नहीं बन जाएंगे, तब तक शादी नहीं करेंगे, फिर क्यों परेशान करते रहते हैं आप? बेटा आते, जुबान मत ललाओ, तुम्हें जो भी काम करना शादी के बाद भी कर सकती हो. पापा, लड़के को हम शादी के लिए मना करेंगे, तो आपकी इंसल्ट होगी. और हम ये चाहते नहीं हैं. इसलिए आप ही मना कर दीजिएगा. जैसी तुम्हारी इच्छा, जो तुम करना चाहो. अंकुर, तुम्हारे पापा मान गए तुम्हारी उपीसी के तयारी के लिए. अरे अगर मान ही जाए ना, तो एक उपीसी एस्पिरेंट की जिंदगी से इस्ट्रगल ही ना खतम हो जाए. तो तुम्हारी कोचिंग की फी? अब कुछ बॉकेट बनी है मेरे पास. बाकी देखते हैं है, डेली जाएगे कुछ BPO सेक्टर जोइन कर लेंगे, थोड़ा बोट वहाँ से मिल जाएगा. कहा है लॉट सब? कुकु! बेटा, तुम्हारे पापा तुमसे कुछ बात करना चाह रहे हैं. चलो रुक वह दिया, अब हो गला रहे हैं देखे क्या है. ठीक है, बाए. ओफिस जाने क्या मूड है? कब से जाओगे? अरे, कुछ बोलोगे? देखे पापा, ना आप मुझे समझ पा रहे हैं, ना हम आपको. क्या बोल रहे हो, कुकु? मुझे बाद अच्छे से पता है. मैं कल दिल्ली जा रहा हूँ. दिल्ली? एकदम से? वहाँ गहाँ जाओ गया केले? मेरा एक पुराना दोस्ट रहता है दिल्ली में, मेरी बात हो गई है. किन कुकु? जाने दो. और सुनो, यहाँ से निकलने के बाद माबाप को भूलाना. जा दोबार आने की जुरूत नहीं है. हाँ, बेभी, आ रहे हैं. ओक, वहाँ, कमिंग इं 20 मिट्स, ओके? ठीक. और अंकुर भाई, ये लो, आ लड्डू काओ. लड्डू, एक हाँ से वेला? अरे यार, बगल पंडाल लागा था? चले गए मस कबड़ पहन के. सलाब बाल मुचाला की किसी की ते रही थी. और भाई, ये लो, पानी की बोतल. और ये रहा तुम्हारा किचन. तुमको जो बनाना होगा, ये बना के खाना, ठीक है? भाई, किचन, यार, पंखा बंद करना पड़ेगा. ये रूम के साथ किचन नहीं मिलता है, गया? अबे, ये दिल्ली है, अनकुर भाईया. अजे? ये पानी की बोतल भी सोने के बाव मिलती है. और तुम तो शुकर मनाओ, कि ये जानने वाले रहे थी, तुमको साज़र में इतना बड़ा रूम मिल गया. अब किचन के साथ अगर कहीं लेने जाते हैं, तो बारा से पंदरा अजार तक मिलता. अब कहीं जा रहे हो गया? आए यार, फिंट से मिलने जा रहा है अपनी. तो ये ये रखोगे? अरे यार, डग देना भाई? कोचिंग के ते वे जाते हो? कोचिंग कोचिंग निख जाते हो, सेल्फ स्टेडी करते हैं. ठीक है? देख रहो ना, आई ये अस बनने के लिए जुनूर होना चाहिए. मैंने तो जाला गदा भी करता है. चलो टीक दिर है. करते हैं. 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 झाल प्रकोष्च करते हैं. बत्तो है. करते हैं, पुझा जहां। भुझा है. अगर seriously UPSC crack करना है न तो उसके साथ तो रहना लेकिन उसका साथ कभी मत करना वो जादा रूम पर रहता ही कहा है यादर टाइम तो बाहर ही रहता है बस सुबह साम हायलो हो जाती है अच्छा फिर नमकीन नो भीया थेंक यू आप कुछ कह रहे थे भीया हाँ मैं यह कह रहा थ बहिया घर से दिल्ली आने के बाद मैं बहुत परिशान रहने लगा था क्या अंकुर भाई गर का सुरूर उत्रा नहीं क्या भी तक क्या हो गया भाई मैं इतने पैसे नहीं कलेट कर पा रहा हूं कि रूम के रेंट के साथ कोचिंग की फीज भी जमा कर सकूं अंकुर भाई ग्यार मेरे भाईया ने यू पीसी क्रेक किया हुआ है अभी आयारस ओफिसर है तुम को तो तुमको उनसे मिलवाता हूँ थोड़ा आइडिया उनसे ले लो है सके भाईया तुमारे कजी नहीं मारे ठीक है ठीक है ठीक है बस भाईया तभी विने ने अपनी बहन की शादी में आप से मलाकात करवाई है लो तक तक तुम इन किताबों को पड़ो और बाकी डेटा में तुम्हें भेजता रहूंगा ठीक है भाईया वैसे भाईया आप भी अपनी तयारी के दौरान कभी ने आई का प्रेशर, कभी घरवालों का प्रेशर, सोसाइटी का प्रेशर ये अलगलग तरीके के दिस्ट्रक्शन्स अचा हाँ, ये बुक पढ़ना, Chaos to Clarity मुझे तो लगता है कि UPSC की प्रेपरेशन करने वाले हर एक एस्पेरेंट को ये बुक पढ़ने ही पढ़ने चाहिए एक बात कहूंगा, अगर UPSC के लिए घर छोड़ा है, तो तुम्हें अपने वाई को डूड़ना होगा और विश्वास मानू मेरा, एक बार तुम्हें तुम्हें तुम्हारा वाई मिल गया ना, तो हाउद खुद बाखुद मिल जाएगा और जिनको जवाब मिल जाता है, वो शेरों का शेर और राजाओं का राजा होता है IAS, Indian Administrative Service इस अओनली कमांडर अफ होल डिस्टिक, मसाख है क्या यूपयस से इस वन अफ तफ़ेस्ट एक्वाट्वेश्ट एक्वाट्वेश्ट एक्वाट्वाट्वेश्ट प्राइग, ने डॉट्ट? लो गया अचा, भाइया आपका officer बनने का exact motivation क्याता है In India Married is not only between two individuals it is between two families मतलब फोकस फोकस करो BLIMS कार एक्जामनेश दीख है पढ़ाई पे फोकस करो छी के भाया छी के भाया हेलो अबे आरती यार प्रिद्यमन भाया वाट अ ग्रेट परस्नेलिटी मतलब उनसे मिलने के बाद अब कुछ उमीज जगी है यह वो कहते है ना कि किसी चीज को अगर पूरी स्यद्दत से चाहो तो पूरी काइनात तुम्हे उसे मिलाने की कोशिछ में लग जयती है आहा पता है शारोखान का डेलोग है यह उम शांती ओम का हां है है लो कुछीरों का बादा श्रृण का श्रृण का श्रृण जाओ कराजाब जाओ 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 झाल झाल सारा दिन भर बीपयो सेक्टर में काम करने के बास सिफ दस हजार पर मिलते हैं यार अंकुर भाई साथ गिन बाद प्रिलिम्स है और तुझे डेगू हो गया यार यार, कैसे होगा भाई? चल्मेंदरी लिए खेच्चुडी बनाता हूँ, ठीक है? हलो? कुको बेटा, कैसे हो? मामा बाप, आप लोग कैसे हैं? हम दोनों ठीक है कुको बेटा, तुमको बहुत मिस करते हैं हम लोग ये तुम्हारी आवाज को क्या हुआ? बहुत करख़डा हटा रही तुम्हारी आवाज में मामा डेंगू हो गया है, लेकिन अभी मैं ठीक हूँ, दवाई लिया है मैंने तुम्हें डेंगू हुआ? और तुमने एक बार भी फोन करके अंको नहीं बताया? मामा आप टेंशन मत लीजे, अभी ठीक लग रहा है मुझे अंकोर, अभी जश्मु खार उतरा है यार, लेट की बात करो अच्छा मामा दवा टाइम से खाना और अपना क्याल रखना, ठीक है? हाँ मामा, अभी मैं रखता हूँ फोन अभी मैं रखता हूँ अबली बंदो आज पापा की बहुत याद आ रही है प्रेपरेशन से पहले हम दोनों फ्रेंड्स थे बट अब बहुत दूरी आ गई है काश काश मैं उनको फोन कर पाता पापा कुकू, तुवारी ममा बता रही थी कि तुवारी तविद बहुत खराब है अभी कैसे बेटा? कुछ नहीं पापा, अभी ठीक है बेटे मुझे बाफ कर देना मैं मैंने तेरे सपने का अपमान किया है पापा सबज ही नहीं आ रहा है, जिंदगी कहा जा रही है साथ इंबाद एक्जैमनोर मैं या बिस्तर पर पढ़ा हूँ कुकू, क्या लगता है तुम्हें? ये डेंगो तुवारी प्रपरेशन से बढ़ा है? सच तो ये है, अगर पूरे साल तुमने पढ़ा होगा तो इन साथ दिनों से कोई फर्क नहीं पढ़ेगा और अगर पूरे साल तुमने नहीं पढ़ा होगा तो भी कोई इन साथ दिनों से फर्क नहीं पढ़ता मन की कमजोरी सबसे बड़ी कमजोरी होती कुको सोचो सोचो जरा अपने सपनों को पुरा करने के लिए जो ललका एक जटके में अपना घर छोड़ा जाओ उसके आगे ये डेंगू क्या चीज है अफसर के ओलवर्दी पावार इस्टेटस से नहीं बनता अफसर कोई बनता है तो अपने होस्ले से और मुझे पता है तुम में वो जजबा और वो होस्ला है बस उसे पहचानने की देर हिए बेटा पापा मुझे गर्व है आपकर कि तब न सही कम से कम अब आपने मेरे सपने को समझने की कोशिश की पापा मुझे ये तो नहीं पता कि मैं UPSC क्लियर कर पाऊंगा कि नहीं बस इतना जानता हूँ कि मैं अपने सपने के लिए खुद से एक लड़ाई लड़े जा रहा हूँ लड़ाई लड़कर ही जीत हांसिल होगी बेटा कुको हताश या निराश होकर क्या कोई कभी महान मना है चलो चेक केर बेटा बाई भगवान इस बार मेरी नईया पार लगाते ना प्लीज क्योंकि अगर इस बार सेलेक्शन नहीं हुआ तो हम तो कहूं के ना रही बाई पार करा दे ना आदे में अगर कर दोग पार के रह मिलें आदी ना ना उनकोर के तो कि अगर अगर कर दोगा अगया क्या गया भे अभे अभे प्रिलिंज के रिजल्ट आ गया अंकुर गया मेरा नहीं वायर अबे अंकर तू मेंस के लिए क्वालिफाई कर गया भाई देख कॉग्राचिलेशन्स भाई कॉग्राचिलेशन्स अबे या बस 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 बाई अबे चुब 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 पास अने मेंटकर नहीं हूँ अगर है तो आधी फूदें के तेरे को अभी अरे भाईया लीजे ना हम हम आम ओके विद इस लेट्स इंजोई अलबाद इसके बाद मुझे किसी ओफिशियल काम से बाहर जाना है ओके प्रदिमन भाईया हम को क्या लगता है ना कि हम लोगों की जिंदगी की स्क्रिप्टिंग भी ना वेद व्यास जीने की है क्या हो अभी भाईय थोड़ा विस्तरत जानकरी दिया करो यार मैं कुछ समझा ही नहीं भाईय तुझे इस वक्त याद भी है कि वेद व्यास ने महाबारत लिखी है या रामारण और महाबारत में राम देया कृष्न यार अब श्री राम हो या कृष्न क्या फरक पड़ता है एं तो सब एक है तो प्लीज मिस्टर अंकुर एक्स्प्लेइन ओके आई एक्स्पेइन सी जैसे महाबारत में अर्जुन के सार्थी श्री कृष्ट थे वैसे ही कल्यूग में अंकुर के सार्थी पर्दिमन भाईया वावाव क्या उम्ता बात बोल गया गुरू यार वाव तुझे कुछ समझ में भी आया जै वह वाव अरे समझ तो कल लेंगे अब ही वावावाव पर द्रान दीजे वाव अब गुरू वाशरूम उदर है मैं चलूँ साथ में हूँ बड़ा मजा हुआ कि लाड़ी है वैसे प्रदिवन भाईया मेरे शब्दों में ती ताकत नहीं है कि मैं आपको शुक्रिया बोनूँ और वो जो आपने मेरे ले किया है वो बराबर हो जाए वो बराबर हो जाए युना अंकुर इन इंडिया युना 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 प्लीज मुझे इसका मतलब बताईए फोकस फोकस जरुदी फोकस मतलब देखो अंकुर किसी भी गोल को अचीव करने के लिए उसके पीछे एक सही मोटिवेशन का होना बहुत जरूरी है मैं जिस लड़की से शादी करना चाहता था उसके फादर उस लड़की की शादी एक आई-एस ओफिसर से करना चाहता है मिनिस्टर थे उसके पापा और मैं एक आई-आर-आस ओफिसर स्टेटस मैज नहीं हो पर एक आई-आई-आई सेट बार-बार मैं कहता हूं कि फोकस फोकस बहुत सब्सक्राइब अंकुर प्रिलिम्स का रिजल्ट उस अंति मुचाई का सबसे छोटा और सबसे पहला शिखार है चलिब्रेट भी करो पर तुम्हारी अंति मुचाई अभी बहुत दूर है तुम्हें ये बात समझनी होगी कि आगे बहुत सी मुश्किले आ सकती है मन्जिल दूर रख सकती है तु अपने आपको डी-मोटिवेटीड फील कर सकती है इस अपर तुम्हारी पर तुम्हें अपनी लडाई खुदी लड़नी है अपनी अंति मुचाई तक तुम्हें ही पहुचना है अपने शिखर को खुदी फते करना है जी भी है जू एक तु थी तू है? तू ठीक है? जू एक मिनटी कोरा खाया जा खाया? है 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 यह है यह एक एम को त्रविक्ट का जा एक पर अजैंट नहीं कि त्रफ अजरी आ है जो फोर्ट कर्मों कर दो तुम यह अंजर में गश्ट दिया क्या अचानक सी वल्ट शुक्ति अभी जो हो तुम कुलकाता में पीजी बढ़ रहते हैं अरे या तुम पागल हो क्या यार जट तक मैं सीय नहीं बन जाओंगी मैं घर नहीं जाओंगी अरे हुआ क्या है अखिर पापा मेरी शादी फिक्स किये दे रहते जबरदर्श्थी जब ख्याद मेरी बशल्ट से मतलब है ना उनको मेरी पढ़ाई से मतलब है क्या करते देखो आरती कोई बात नहीं एक दिन सब समझ जाएंगे और तुम्हे माँ कोई दिक्कत तो नहीं है नहीं ठीक है और कि एनल कि एनल कि एनी प्रदिवन भीया हाँ भीया कैसे है I'm good, I'm good How was the means? आज लास्ट पेपर था? हाँ भीया, लास्ट पेपर था ठीक गया है चरो फिर, इंटर्वियू की तैयरी में लग जाओ हाँ भीया प्रिलिज भी आने वाला है ना तो वो भी देना है मेहनत से तैयारी करो मेहनत कभी भी खाली नहीं जाती भाई, एक बात कहें आपसे यह सब आपकी बदालत ही हो रहा है अच्छा ठीक है, अभी रखते हैं भाईया दिशा मॉक्टेस से अभी इस इंटर्वियू की तैयारी शुरू कर दो ठीक है भाईया बाईया बाईया अरे, भाईया आप अंकुर और यू? अल गुड भाईया आप अंकुर आईयस क्यों बनना है? भाईया स्कूल के टाइम एनवल डे पर मिस्टर सतीश पाथक नाम के आईयस जो उस टाइम हमारे जिले के डीम हुआ करते थे अनुबल फंक्शन में उन्हें चीफगेस के रूप में इन्वाइट किया गया था उनकी बातें उनकी परस्नालिटी हमारे लिए एक सपना एक चाहत एक पैशन बन गया था भाईया मैं सोचता था कि अगर मैं उनकी बातों से इतना इंस्पायर हो सकता हूँ तो अगर मैं उनके जैसा बन जाओं तो मैं कितनों को इंस्पायर कर सकता हूँ कितने लोगों की जिन्दगियां बदलने में उनकी मदद कर सकता हूँ बस भेया तब से मैंने ठान लिया था कि मुझे बनना है तो सिर्फ और सिर्फ आईयस पर समय के साथ मैं आईयस बनने की होल में तो लग गया था पर अपने असल मकसद को भूल गया था कि आउस टू क्लारिटी तक का सफर तै किया है और आज मुझे क्लियर है कि मुझे आईयस क्यों बनना है वाँ अब इस इंटरव्यू को परिणाम चाहे जो हो लेकिन एक बात तो तय है कि तुम्हें तुम्हारा वाई मिल गया है अब अटेंप्ट एक लगे या पांच हाओ तो तुम ढूनी लोगे I believe in you Thank you, babe वैसे मेरा वियाज तुम्हारे साथ इंटरव्यू है क्या? Amkur मैने भी तुम्हारे साथ एटेंप्ट दिया था पर मैने तुम्हें बताया नहीं ताके तुम पूरे मन से अपने दिल की बाद मुझे से शेयर कर सको और मुझे तुम अपना मेंटॉर समझो, कॉम्टीटर नहीं Mr. Ankur, please come in Okay, all the best Okay Mamma, आपका कुकु अफसेर बन गया कुकु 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 हाँ, हाँ बटा कुकु पापा आपका नलायक बटा अफसर बन गया अबदाया बटा बहुत बदाया अरे तुम भू मीठा कराओ भाई हाँ बटा अचा पापा मैं आपको थोड़ी दुमें फोन करता हूं ठीक हाँ अरे बहुत बहुत बदाया मेरे अर्जुन फाइनली यू पिकम ए ब्यूरोक्रेट प्रदिवन भाईया जिसके पास आप जैसा सार्थी हो वो यू प्यस्सी का साथ समंदर पार कर जाए हाँ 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 आप लोगों लग रहा होगा कि फिल्मों की तरह मुझे भी फर्स्ट अटेंड में IS पोस्ट मिल गई होगी लेगिन ऐसा नहीं था मुझे भी फर्स्ट अटेंड में IS पोस्ट ही मिली थी और तब भी मेरा सपना अधूरा ही रह गया था जिन्दगी में हम जो चाहते हैं, जरूरी नहीं कि परिश्रम से कि ये एक बार के प्रयास में ही वह मिल जाए। उसी तरह UPSC, India is one of the toughest exam, जिसमें कम उम्र में ही first attend में IIS post पर select होने वाले 1% से भी कम लोग होते हैं। आईसर, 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 तयापका। आई सर, इस वे बुद मॉर्निंग, सर बुद मॉर्निंग सिट डाँ थैंक्यू सर सर दो सब दे मेरे बच्चों के लिए मैं आये संकुर आज मैं यहां पर आपको कोई ग्यान देने या फिर कोई लेक्चर देने नहीं आया हूँ आज का युवा पहले से ही ग्यानी है उसे जरूरत है तो बस अच्छे साथी और सार्थी की जैसे अर्जुन को मिले श्री कृष्ट वैसे मुझे मिले प्रद्युमन भाया अंकुर की अन्तिमूचाई केवल आईस बनना नहीं था उसकी अन्तिमूचाई थी उस बच्ची को सही डिरेक्शन में गैट करना उसे उससे मिलाना जो शायद ही कोई कर पाता है अंकुर ने फतह कर ली है अन्तिमूचाई जहां से ना गिरने का डर है ना ही कोई भीड़ है और ना ही कोई प्रतिस्पर्द है वहाँ अगर कुछ है तो वो है खुद से खुद की पेचाव